हेलो मित्रों, नमस्कार। स्वागत है आपका आप ही के अपने YouTube channel MRUDHAR classes पर। मित्रों, आज अपन बात करेंगे BSTC 2022 की तैयारी कैसे करनी है, क्या रणनीति होनी चाहिए, क्योंकि 31 जुलाई को आपके एग्ज़ाम है। तो 31 जुलाई मान के चले के 2 महीने का समय है आपके पास। तो 2 महीने में ऐसी किस प्रकार से तैयारी करें ताकि 400 प्लस नंबर प्राप्त कर सकें, क्योंकि 400 प्लस नंबर प्राप्त करेंगे तभी कॉलेज मिलेगी, 400 से कम नंबर है तो कॉलेज भी नहीं मिलेगी। तो अपने पास में 2 महीने का समय, 2 महीने में कैसे तैयारी करनी है और कौन सी बुक पढ़ें और क्या पढ़ना है, कितने घंटे पढ़ना है, बिना कोचिंग के सिलेक्शन कैसे पाना है, तो संपूर्ण विश्लेषण वाइज जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो आप इस सेशन के अंत तक जुड़े रहना ताकि आपको समझ में आ जाएगी आपको जाना कहाँ पे, क्योंकि मार्ग हमें पता नहीं होता है और उसके लिए हम तैयारी तो करने बैठ जाते हैं लेकिन मार्ग का पता ही नहीं है कि हमें जाना कहाँ पे। तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए, कुछ जानकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए पहले कि क्या क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कितने दिनों में ये तैयारी करनी है, क्योंकि समय बहुत कीमती चीज़ है, समय निकलता जाता है और अपन कहते हैं कि आज नहीं कल से तैयारी करना स्टार्ट कर देंगे, कल कल करते कल कभी होता ही नहीं है और अपने टाइम चला जाता है। लास्ट के समय में देखते हैं कि अपना सिलेक्शन नहीं हुआ क्योंकि पढ़ाई हो ही नहीं पाई। तो ऐसी स्थिति में अपने को रणनीति किस प्रकार से बनानी है, अभी भी समय है, 2 महीने का समय बहुत समय है, तो 2 महीने के समय में कैसे तैयारी करनी है, संपूर्ण विश्लेषण इस क्लास के माध्यम से। मित्रों, मैं आप ये वीडियो देख लीजिए एक बार और अपन तैयारी भी करवाना स्टार्ट कर देंगे इसी चैनल के ऊपर, क्यों आपका सपोर्ट की ज़रूरत है। सपोर्ट नहीं करते हैं ना तो फिर तैयारी कराने का कोई औचित्य नहीं होता है, क्योंकि मुझे भी डीमोटिवेशन मिलता है, 1-2 लोग देखते हैं उससे मुझे भी डीमोटिवेट के ये मैं काम किस लिए कर रहा हूँ, क्योंकि कोई ऑडियंस ही नहीं देख रही है तो मैं काम क्यों करूँ। इसलिए आपको देखना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जुड़ना है, अपने BSTC clear करना है, आपकी सीट पक्की करनी है। 25,000 के लगभग सीट राजस्थान में मिलती है, तो 25,000 में अपना जगह तय करनी कि मुझे भी इसी सीट में भाग लेना है। तो स्टार्ट करते हैं सेशन। मित्रों, सबसे पहले हमें पाठ्यक्रम की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। बिना पाठ्यक्रम के हम तैयारी नहीं कर सकते हैं। BSTC का मतलब क्या होता है कि 12th पास जो भी स्टूडेंट है उन सभी के लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट रहने वाला है। 12th पास हैं, आपने अभी तक 12th कर रखी, परीक्षा दे रखी, रिजल्ट नहीं आया, आ जाएगा।
आने के बाद में आपके 50% होने ज़रूरी। 50% न भी है तो भी आप एक बार फॉर्म तो भर लीजिए, आपके एग्ज़ाम कैसा हो रहा है वो आपको ट्राई लग जाएगी। तो फॉर्म अब आने ही वाले हैं, नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे। लगभग हो गए होंगे, मुझे अभी खास जानकारी नहीं है, लेकिन हो जाए तो आपको फॉर्म भर लेना है। 12th पास है या फिर पिछली बार आप BSTC में पीछे रह गए, ऐसे सभी स्टूडेंट के लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले सिलेबस का निर्धारण करना है, सिलेबस के अनुसार ही आपको चलना है। तो क्या क्या सिलेबस में आएगा, आपका भी वो दिन आएगा दोस्तों जिस दिन आपका भी सिलेक्शन होगा, आप भी गौरवित महसूस करेंगे कि हमारा भी BSTC में सिलेक्शन हो गया। तो आप 2 साल के अंदर BSTC करके सीधी रीट की भर्ती आती है उसमें एलिजिबल हो जाएंगे, यानी रीट की अगली वैकेंसी आएगी वो आपके लिए काम में आ जाएगी। आप 1 से लेके 5 तक के स्टूडेंट को पढ़ाने के लायक बन जाएंगे। सबसे पहले मित्रों पाठ्यक्रम की जानकारी ले लेते हैं। इसमें पाठ्यक्रमों की बात करें मित्रों तो खंड वाइज सब्जेक्ट दिए गए हैं। मानसिक योग्यता 50 प्रश्न आते हैं और 150 नंबर की होती है। राजस्थान सामान्य जानकारी 50 प्रश्न आते हैं, 150 नंबर की। शिक्षण अभिक्षमता इम्पोर्टेंट है और इससे आपको यही है जो कि आपको ज़्यादा नंबर दिला सकती है, शिक्षण अभिक्षमता, तो इसे भी कंप्लीट करना है। ये भी 50 प्रश्न 150 नंबर की आएगी। और हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत, जिसके 12th में संस्कृत थी उसे संस्कृत लेना है, ले सकता है, ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं है कि लेनी है, या वो हिंदी भी ले सकता है। और आपको लेनी है तो इस भाषा को लेने के बाद में आप हिंदी छोड़ देंगे अगर। तो इसमें 2 सब्जेक्ट रहेगी, अंग्रेजी तो आपकी रहेगी अनिवार्य सब्जेक्ट है, 20 प्रश्न आएंगे 60 नंबर की, और संस्कृत हिंदी में से आप सुन सकते हैं 30 प्रश्न आएंगे 70 नंबर की, 90 नंबर की आएगी। तो प्रत्येक प्रश्न आपका 3 नंबर का रहेगा, एक प्रश्न 3 नंबर का। इस प्रकार से आपको ज़्यादा ध्यान किस पे देना वो मैं आपको पहले बताऊंगा, और क्या क्या टॉपिक रहेगा सिलेबस के अनुसार, आपको तैयारी किस प्रकार से करनी है 2 महीने के अंदर। मित्रों सबसे पहले आपको ध्यान देना सबसे ज़्यादा मानसिक योग्यता, जिसे अपन आसान भाषा में कहें तो रीजनिंग, मानसिक अभियोग्यता कहते हैं, तो इसे अपन रीजनिंग कहते हैं। अब रीजनिंग के अंदर आपके 50 प्रश्न आएंगे। इसमें कैलेंडर है, घड़ी है, ऐसे टॉपिक जो कोडिंग डिकोडिंग है, श्रृंखला परीक्षण है, रक्त संबंध है, वेन आरेख है या कथन निष्कर्ष है, ऐसे प्रश्न आते हैं। तो ये तो निर्धारित प्रश्न है, इनसे बाहर कोई भी प्रश्न नहीं आएगा। लेकिन राजस्थान की सामान्य जानकारी में तो कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं।
तो ऐसी स्थिति में आपको राजस्थान सामान्य ज्ञान की जानकारी भी पढ़नी सभी को है, पढ़ना सब कुछ है, लेकिन पढ़ना है कि उनकी लिमिट नहीं है, लेकिन मानसिक योग्यता की लिमिट है। शिक्षण अभिक्षमता के अंदर आपके 7 टॉपिक लगते हैं, तो 7 टॉपिक उसके बाद कोई भी प्रश्न नहीं आएगा, तो 7 टॉपिक है वो ही कवर करने हैं, आपको समझना है। एक शिक्षक के रूप में आप मानसिक योग्यता के जो भी प्रश्न सॉल्व करें, आपको एक शिक्षक के रूप में रहना है कि मैं एक स्टूडेंट नहीं हूँ, शिक्षक हूँ, और आगे जो बच्चे हैं उनको मैं प्रश्न का जवाब दे रहा हूँ। इस प्रकार से आप प्रश्न सॉल्व करेंगे तो शिक्षण अभिक्षमता आपकी हो जाएगी। अंग्रेजी की बात करें तो अंग्रेजी में लगभग सारे स्टूडेंट कहते हैं कि हमारा अंग्रेजी के अंदर डब्बा गोल है, लेकिन ऐसा तो नहीं है मित्रों कि आप 20 प्रश्न आए और 20 में से 5 प्रश्न तो आप कर ही सकते हैं। 12th पास हैं, 12th में आपके इंग्लिश आती है, तो इसमें आपके वर्ब है, आपके जो एनालॉजी कल है और आपके कोडिंग वो आर्टिकल है, इस प्रकार के जो प्रश्न आते हैं तो वो आपको कवर कर लेने। परपोजिशन है, वर्ब है या फिर टेंस है, इनसे संबंधित आपके प्रश्न आते हैं तो लगभग आप, मैं मान के चलता हूँ कि ज़्यादा कमज़ोर है ना तो भी आप अंग्रेजी के अंदर 5 प्रश्न तो सही कर ही सकते हैं और 2-3 प्रश्न आपके तुक्के भी लग सकते हैं, क्योंकि तुक्के भी कभी कभार सही होते हैं, ज़्यादा सही नहीं होते लेकिन 2-3 तुक्के तो सही होते हैं यहाँ, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, 3 अंक प्रत्येक प्रश्न का है, नकारात्मक अंकन नहीं है, तो आपको तुक्के भी लगाने, प्रश्न एक भी नहीं छोड़ना है। तो तुक्के लग जाएंगे तो भी आपके 7-8 प्रश्न सही हो जाएंगे अंग्रेजी के अंदर, तो भी आपका बेड़ा पार हो जाएगा अंग्रेजी के अंदर। हिंदी को तो आपको रटना ही पड़ेगा मित्रों, 30 नंबर आते हैं, इम्पोर्टेंट है, और इसमें आपके शब्द निर्माण वाले प्रश्न आते हैं, वर्ण विस्तार वाले प्रश्न आते हैं, संधि है, समास है, कारक, उपसर्ग, प्रत्यय, ऐसे सभी टॉपिक है वो आपको कवर करने ही पड़ेंगे। तो इसमें तो आपको टारगेट लेके चलना है कि मुझे 30 के 30 नंबर हिंदी में सही है तो सही है, तो ये आपका सिलेक्शन हो जाएगा BSTC के अंदर। अब शिक्षण अभिक्षमता के अंदर तो सभी के मित्रों बात करें तो 100 नंबर तो हर कोई ला सकता है, पहली बार स्टूडेंट जाता है ना वो भी 100 नंबर तो लगभग ला ही सकता है। तो आपको टारगेट लेके चलना है कि 140 प्रश्न मुझे शिक्षण अभिक्षमता में 140 का स्कोर करना है, यानी कि 40 प्रश्न मुझे सही करने हैं शिक्षण अभिरुचि में, तो ये आपका सिलेक्शन हो पाएगा। अब राजस्थान की सामान्य जानकारी ये तो भाई सबसे लास्ट में रखना, या फिर आप अभी सलेना पढ़ें उस समय आपको टॉपिक वाइज पढ़ना है।
मानसिक अभियोग्यता की 1 घंटे को देना है। मानसिक अभियोग्यता को 1 घंटे में एक टॉपिक कवर करने की कोशिश करनी है। राजस्थान जीके के अंदर आपके भूगोल भी आएगी, इतिहास भी आएगी, राजस्थान की राज व्यवस्था भी आएगी और करंट जीके भी आएगा और राजस्थान का इतिहास और कला संस्कृति भी आएगी। तो इसमें आपको एक एक टॉपिक पर डे आपको कवर करना पड़ेगा तो ही आप इसमें निकल सकते हैं। तो सभी को साथ में लेके चलना है, क्योंकि एक दो सब्जेक्ट पढ़ने से आपका बेड़ा पार नहीं होगा। इसमें सभी को समान लेके चलेंगे तो ये आप BSTC cover कर पाएंगे। मानसिक अभियोग्यता को 1 घंटा दीजिए, 1 घंटा राजस्थान की कला संस्कृति को दीजिए, 1 घंटा राजस्थान हिस्ट्री और 1 घंटा आप राजस्थान भूगोल। राजस्थान भूगोल सबसे ज़्यादा पूछी जाती है, तो राजस्थान भूगोल और राजस्थान की कला संस्कृति दोनों को तो आपको महत्व देना ही देना है। और राज व्यवस्था भी एक बार देख लेनी है। राज व्यवस्था के साथ में आपको राजस्थान की हिस्ट्री के बारे में भी नॉलेज होना ज़रूरी है। अब आपकी आती है शिक्षण अभिरुचि, इसे भी आपको पर डे 1 घंटे का समय देना है और आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न निकालने हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव प्रश्न निकालेंगे इसमें। और मानसिक योग्यता एक बार जो टॉपिक है वो कवर कर लीजिए, उसके बाद में आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न रोज़ाना निकालने हैं। 5-5 प्रश्न आप पर टॉपिक से निकालेंगे तो आपकी मानसिक अभियोग्यता कवर हो जाएगी। शिक्षण अभिरुचि में इसी प्रकार करना है। और अंग्रेजी में आपको वर्ब है, आपके टेंस है और जो आर्टिकल है, इन्हें आपको 5 टॉपिक कवर कर लेना है। अगर करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। और हिंदी के अंदर तो आपको सारा कुछ पढ़ना ही है जो सिलेबस के अंदर दिया गया है। वो 200 प्रश्न आएंगे, 200 प्रश्न 600 नंबर के होंगे, तो 600 में से आपको 400 प्लस नंबर प्राप्त करेंगे, 415 नंबर लगभग लाएंगे, तब आप सेफ स्कोर में हैं। क्योंकि आपको जब भी कॉलेज मिलेगी जब आपके ज़्यादा नंबर होंगे, दूसरों की तुलना में आपके ज़्यादा नंबर होंगे, तो ये आपको कॉलेज मिल पाएगी। पहले मित्रों BSTC अब नाम बदल दिया है, पहले BSTC था, अब इसका नाम है DLED। इसका मतलब होता है डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन। तो ये कोर्स 2 साल का रहता है। और आप एक जो न्यूज़ आई थी कुछ दिन पहले, उसके अनुसार आप डाउट में है कि सर क्या BSTC बंद हो रही, तो BSTC में कोई भी ज़्यादा अंतर नहीं है, आपकी BSTC वैसी की वैसी रहेगी, यहाँ पे कोई बंद होने के चांस नहीं है इस साल तो, और अगली साल देखा जाएगा जब भी होगी। लगभग BSTC बंद तो नहीं होगी, लेकिन इसके अंदर का तो आपके जो 4 साल वाला जो अलग है वो UGC ने अलग से सिलेबस जारी किया गया, उसमें 1 से लेकर के 12th तक के सभी जो पढ़ाने वाले शिक्षक होंगे वो एलिजिबल होंगे। तो BSTC लगभग समाप्ति भी हो सकती अगली साल से, लेकिन इस साल तो कुछ भी नहीं होने वाला है।
पहली बार वाले स्टूडेंट को OMR sheet नहीं भरनी आती, तो उन्हें मैं बता देता हूँ कि OMR sheet कैसे भरनी है। सबसे पहले जो पेपर दिया जाता है उसमें सारे प्रश्न आपको एक बार टिक कर लेने हैं, सारे नहीं करने, 10-15 प्रश्न आप कर लीजिए। उसके बाद में आपकी जो OMR sheet है वहाँ के गोले भर लेने, नहीं तो लास्ट में आप भरने जाते हैं तो गोले आपके पूरे नहीं होते हैं और समय समाप्त हो जाता है। ऐसी स्थिति में आपके जो प्रश्न आपके आते हुए भी होते हैं वो प्रश्न भी आप नहीं कर पाते हैं, तो ऐसी स्थिति नहीं होनी चाहिए। आपको सबसे पहले कौन सा पोर्शन करना वो आपको ध्यान में रखना है कि सबसे पहले इजी वे में चलना है। इजी में कौन कौन से, तो सबसे पहले या तो हिंदी रख लीजिए या फिर राजस्थान की सामान्य जानकारी है उसे रखना है, और उन्हें करते करते फिर बीच में रीजनिंग को लाना है। रीजनिंग करने के बाद में आप शिक्षण अभिरुचियाँ कर सकते हैं। तो इस प्रकार से मैनेजमेंट रखेंगे तो आपका 3 घंटे के अंदर 200 प्रश्न कवर हो जाएंगे और आप आसानी से सिलेक्शन ले सकते हैं। अब सिलेबस पे बात कर लेते हैं। मानसिक योग्यता में तार्किक योग्यता, एनोलॉजी है, आपके विभेदीकरण है, संबद्धता है, विश्लेषण है, तार्किक चिंतन है, ये टॉपिक आएंगे। उसके बाद में आपकी राजस्थान की सामान्य जानकारी के अंदर ऐतिहासिक पक्ष हो गए, राजनीतिक पक्ष हो गए, कला संस्कृति साहित्य है, भौगोलिक पक्ष है, आर्थिक है, लोक जीवन है, सामाजिक पक्ष है, पर्यटन है, तो ये सभी आएंगे। शिक्षण अभिरुचि के अंदर आपके मैंने बता ही दिए 7 टॉपिक है। शिक्षण अधिगम है, नेतृत्व गुण है, सृजनात्मकता है, संप्रेषण है, व्यावसायिक अभिवृद्धि है और सामाजिक संवेदनशीलता है। तो ये 150 अंक की रहेगी। सबसे पहले आपको किस पे ज़्यादा पोर्शन पे ध्यान देना है, तो आपको सबसे ज़्यादा रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी और आपकी शिक्षण अभिवृद्धि और भाषा पे आपको हिंदी पे ज़्यादा ध्यान देना, 90 नंबर की हिंदी रहेगी। अब यहाँ पे आपकी शिक्षण अभिरुचि हो गई और अंग्रेजी के अंदर आपको ये कंपोजिशन है, एरर्स है, नरेशन है, परपोजिशन है, आर्टिकल है, तो ये टॉपिक रहेंगे। सनोनियम एंटोनियम हो गए, विलोम शब्द भी बोलते हैं जिनको हिंदी में, तो इन्हें आप कवर कर सकते हैं। 4-5 टॉपिक है वो। उसके बाद में आपकी संस्कृत अगर भाषा है तो वो आप यहाँ से देख लीजिए, नहीं तो हिंदी के अंदर आपको शब्द ज्ञान, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, युग्म शब्द है, वाक्य विचार, शुद्धिकरण है, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, मुहावरे, कहावतें, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द। अब योजना किस प्रकार की होनी चाहिए पढ़ने की? पढ़ने की योजना मित्रों आपकी इस प्रकार की होनी चाहिए कि आपके पर सब्जेक्ट आपको टॉपिक लिख लेने हैं कि मुझे आज मानसिक योग्यता के अंदर श्रृंखला परीक्षण कंप्लीट करना है, तो एक ही दिन में आपको कंप्लीट करना है, तो वो लिख लीजिए। उसके बाद में लिख लीजिए कि आज मुझे राजस्थान जीके के अंदर 1857 की क्रांति पढ़नी है, राजस्थान भूगोल के अंदर मुझे राजस्थान का सामान्य ज्ञान पढ़ना है, या फिर आपको हिंदी के अंदर संधि या प्रत्यय पढ़ना है। तो इसलिए आपको जो मैनेजमेंट सब्जेक्ट का लेके चलता है, पर डे आपको 5-6 घंटे पढ़ाई करनी है। तो घंटों की बात मैंने पहले बताई, तो घंटे आपको 5-6 घंटे तो मिनिमम है, 5-6 घंटे आप पढ़ेंगे तो ही BSTC के अंदर सिलेक्शन हो पाएगा, नहीं तो कुछ नहीं होने वाला। तो पर सब्जेक्ट को 1 घंटे तो समय देना ही है देना है। 5 सब्जेक्ट हैं, 5 सब्जेक्ट 5 घंटे और 1 घंटा एक्स्ट्रा रिवीजन के लिए, तो 6 घंटे आप पर डे देंगे तो आपका सिलेक्शन कंफर्म है BSTC के अंदर। अब बात करें मित्रों पुस्तक के, बुक कौन सी लाएं, तो बुक कौन सी लानी है आपको, बुक लानी है राय की ला सकते हैं, उसमें स्पष्ट दिया होता है और उसमें विस्तार से आपको समझाया गया होता है। तो अगर आप चाहें तो आप राय की पुस्तक पढ़ सकते हैं। मैं किसी पुस्तक का रिव्यू नहीं कर रहा हूं कि ये पुस्तक आप पढ़िए, आपको जो अच्छी लगे, लेकिन मैं बता रहा हूं कि मेरे हिसाब से तो राय की पुस्तक बेस्ट है। उसी के साथ आप लक्ष्य की पुस्तक अगर राय की नहीं पढ़े तो लक्ष्य की पढ़ सकते हैं। तो लक्ष्य या राय दोनों में से कोई एक पुस्तक पढ़ लीजिए, क्योंकि गलतियां हैं वो सब बुकों में आती है, ऐसा कोई बुक नहीं है कि जिसमें गलती नहीं है, गलती तो आती है, लेकिन आपको मैं रिकमेंड करूंगा अगर आप राय की पुस्तक पढ़ेंगे तो बेस्ट है उसमें, और उसमें मॉडल पेपर भी आपको साथ में मिल जाएंगे, मॉडल पेपर आप हल कर सकते हैं। और लक्ष्य की पुस्तक भी बेस्ट आती है, उसमें भी कोई खराबी नहीं है। तो लक्ष्य और राय दोनों में से एक पुस्तक आप पढ़ सकते हैं। तो मैंने बताया आपको कि तैयारी कैसे करनी है BSTC की 2022 में, 400 प्लस नंबर कैसे प्राप्त करने हैं बता ही दिया है। पुस्तक कौन सी पढ़नी, राय या लक्ष्य कोई भी एक पढ़ सकते हैं। कितने घंटे, तो 5-6 घंटे तो मिनिमम पढ़ना ही है। और आपका सिलेक्शन है जो कि इस हिसाब से आप पढ़ेंगे कि पर डे आपको कि ये टॉपिक मुझे आज कवर करना है।